तो कौन कहता है कि हम व्रत में बहुत ही अच्छा खाना बनाकर नहीं खा सकते? तो इसी के साथ ना आज मैं नवरात्र व्रत की ये थाली की रेसिपी लेकर आई हूँ, जिसमें चीला और रायता और ये पकौड़े बनाकर मैंने तैयार किया है, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और पेट पूरा भर जाएगा आपका व्रत में ऐसी थाली मैं तैयार कर रही हूँ। तो इसे ना सबसे पहले तैयार करने के लिए सबसे पहले मैंने क्या किया ना, साबूदाना लिया है फ्रेंड्स। तो यहाँ पर देखिए, चलिए यहाँ पर मैंने साबूदाना एक कप लिया है, आप देख सकते हैं मोटा वाला साबूदाना है। इसे ना तवे पे क्या करेंगे, हल्का हल्का सा सेक लेंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैंने ना एक से दो मिनट के लिए साबूदाने को सेक लिया है और इसे थाली में निकाल कर ना ठंडा कर लेंगे। तो ये देखिए ना, इसे ठंडा करने के बाद हमें क्या करना है, इस साबूदाने को हमें पीसना है फ्रेंड्स। तो चलिए ना इसका पीस के मैं पाउडर तैयार कर लेती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर साबूदाने को अच्छे तरीके से पीस लिया है और अब क्या कर रही हूँ मैं यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा साबूदाना ना यहाँ पर एक बाउल में मैं निकाल रही हूँ और यहाँ पर साबूदाने का पाउडर लेंगे और इसमें डालेंगे पहले हम पानी। तो यहाँ पर एक कप पानी लिया है और यहाँ पर मैंने आधा कप पानी डाल दिया है और अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। साबूदाने में ना जैसे जैसे हम पानी डालेंगे साबूदाना पूरी तरीके से पानी सोख लेगा। तो हमें थोड़ा थोड़ा पानी करते हुए डालते हुए ऐड करना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कुछ इस तरीके से ना आपको तैयार करना है पानी डाल के। सबसे पहले यहाँ पर डाल रही हूँ बारीक कटी हुई हरी मिर्च और यहाँ पर अदरक ग्रेट किया हुआ डाल रही हूँ, काली मिर्च पाउडर भी डाल रही हूँ, मूंगफली के दाने डाल देंगे यहाँ पर, भुना हुआ मूंगफली का दाना है कूट के डाली हूँ मैं। यहाँ पर फ्रेंड मैं सेंधा नमक डाल रही हूँ, तो सेंधा नमक को मैंने पानी में घोल के डाल रहा है। और यहाँ पर ना उबला हुआ मैंने आलू डाल दिया मैश करके, हरा धनिया डाल के अच्छे तरीके से फ्रेंड्स मिक्स कर देंगे। तो सारी चीज़ें ना यहाँ व्रत की मैंने इस्तेमाल करी है, ये देख सकते हैं फ्रेंड्स आप। तो यहाँ पर बैटर को कुछ इस तरीके से ना रेडी करने के बाद क्या करेंगे, यहाँ पर आधा कप मैं डाल रही हूँ सिंघाड़े का आटा। आप व्रत का कोई सा भी आटा ले सकते हैं। और यहाँ पर ना थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक थिक सा हमें बैटर तैयार करना है। इस बैटर से ना मैं तैयार करूँगी व्रत के चीले, जो कि बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाएंगे और खाने में तो बहुत ही स्वादिष्ट लगेंगे ये। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना मैंने अच्छे तरीके से बैटर को तैयार कर लिया और इसे रख दिया है साइड में। एक और बैटर तैयार कर रही हूँ पकौड़े के लिए। तो यहाँ पर ना एक कप मैंने सिंघाड़े का आटा लिया है बाउल में और आधी कप लिया है मैंने साबूदाने का पाउडर जो भी हमने तैयार किया है। बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ पर डाल दिया मिर्च और कुटा हुआ काली मिर्च डाल देंगे, धनिया डाल देंगे हरा, और यहाँ पर सेंधा नमक डाल रही हूँ।
और यहाँ पर ये देखिए थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए एक ठीक सा बैटर तैयार करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले ना हम दोनों बैटर को अच्छे तरीके से ना तैयार करके साइड में रख देंगे, क्योंकि बैटर को थोड़ा फूलने में टाइम लगता है सेट होने में। तो यहाँ पर थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए एक थिक सा बैटर तैयार कर लेंगे। ये देखिए कुछ कंसिस्टेंसी आपकी इस तरीके से होनी चाहिए। अब इसे भी रख देंगे हम साइड में और फटाफट हम तैयार करेंगे फ्रेंड्स एक स्टफिंग। तो यहाँ पर कढ़ाई बैठा रखा है मैंने गैस पे, थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है, बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल दी है मैंने, घिसा हुआ अदरक डाल दिया है और थोड़ा सा करी पत्ता काट के डाल देंगे। और थोड़ा सा भूनने के बाद ना फ्रेंड्स यहाँ पर डालेंगे हम उबला हुआ आलू मैश करके। तो यहाँ पर आलू को मैंने मैश करके डाल दिया है, सेंधा नमक डाल रही हूँ मैं। और इसे डालने के बाद हम थोड़ा डालेंगे कुटी हुई काली मिर्च और इसे अच्छे तरीके से मिक्स कर देंगे फ्रेंड्स। तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना स्टफिंग को इस तरीके से करने के बाद यहाँ पर भुना हुआ मूंगफली डालेंगे कूट के। तो ये देखिए हरा धनिया ऊपर से डाल के अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और ये हमारी ना व्रत की जो स्टफिंग है बिल्कुल तैयार है। आप देख सकते हैं कितना इजी तरीके से ये वन स्टफिंग बनाकर मैंने तैयार किया है। तो चलिए फ्रेंड्स इसे भी रख देते हैं अब हम साइड में और क्या करते हैं फटाफट रायते की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पर ना एक छोटा सा पैन में जीरा डाल दिया है मैंने, थोड़ा सा चटक जाए जीरा तो हरी मिर्च डाल देंगे। एक उबले हुए आलू को पीसेस में कट करके डालेंगे फ्रेंड्स और इसे अच्छे तरीके से करीब एक से दो मिनट तक भून लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से भूनने के बाद ना अब इसे हम उतार देंगे। और यहाँ पर मैंने फेंटा हुआ दही ले लिया है और दही में ही ये भुने हुए आलू को हम डाल देंगे। तो ये लीजिए, अब क्या करेंगे यहाँ पर नमक डाल देंगे, सेंधा नमक, और यहाँ पर भुना हुआ जीरा डालेंगे। और फ्रेंड्स ना यहाँ पर हरा धनिया डालते हुए अच्छे तरीके से इसे मिक्स करेंगे। और ये हमारा व्रत वाला ना जो आलू का रायता है बनकर बिल्कुल रेडी है। ये देख सकते हैं ये खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। और फ्रेंड्स क्या करेंगे ना, यहाँ पर ले रही हूँ मैं स्टफिंग, आलू की जो स्टफिंग है ना इसे इस तरीके से हम कर लेंगे। ये देखिए मैं किस तरीके से कर रही हूँ, रोल की तरह छोटा छोटा हम बना के रख देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए यहाँ पर मैंने छोटा छोटा रोल बना लिया है फ्रेंड्स। और इसके हम बनाएंगे फ्रेंड्स पकौड़ी, जो कि खाने में बहुत ही ज़्यादा क्रिस्पी और टेस्टी बनकर तैयार होगी। तो ये देखिए फ्रेंड्स मैंने यहाँ पर स्टफिंग को रोल करके रख लिया है प्लेट में और यहाँ पर मैं ले रही हूँ बैटर। तो ये जो बैटर हमने सिर्फ सिंघाड़े के आटे से तैयार किया है फ्रेंड्स, वही बैटर मैंने लिया है।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर ना मैंने एक एक करके कोट कर लिया है और इसे फटाफट ना फ्राई करेंगे। तो ऑयल को अच्छा एकदम गर्म कर लेंगे और फटाफट एक एक करके हम यहाँ पर कोट करते हुए डाल देंगे और क्रिस्प होने तक हम उलट पलट करते हुए इसे फ्राई करेंगे। फ्रेंड्स, पता है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी ये पकौड़े बनकर तैयार होंगे और व्रत में ऐसे पकौड़े खाने को मिल जाए तो बात ही क्या, इतना ज़्यादा ही टेस्टी बनकर तैयार होता है। तो फ्रेंड्स ये देखिए उलट पलट करते हुए ना अच्छे तरीके से मैं इसे फ्राई कर ले रही हूँ। क्रिस्प होने तक ना हम इसे उलट पलट करते हुए अच्छे तरीके से फ्राई कर लेंगे। और ये हमारा पकौड़े बिल्कुल अच्छे तरीके से फ्राई हो चुके हैं और इसे मैं फटाफट निकाल देती हूँ फ्रेंड्स। तो ये लीजिए पकौड़े हमारे बनकर रेडी हैं और इसे ना फटाफट अब क्या करते हैं, हम बनाते हैं चीला। तो मैं तो मैंने ये साबूदाने और जो सिंघाड़े का आटे से बैटर तैयार किया था वो वाला बैटर मैंने ले लिया है। और यहाँ पर ना तवे रखेंगे, तवा पे ऑयल थोड़ा सा ग्रीस करेंगे, आपको ज़्यादा ऑयल भी डालने की ज़रूरत नहीं है। ये चीला बहुत ही कम तेल में बनकर तैयार हो जाएगा फ्रेंड्स। तो ये देखिए अच्छे तरीके से ना यहाँ पर फैला लेंगे चीले को और यहाँ पर नीचे से जब अच्छे तरीके से सिक जाए ना फ्रेंड्स तो इसे फटाफट हम पलट देंगे। और इसी तरीके से मैं सारे चीले बनाकर तैयार कर लूँगी। बहुत ही टेस्टी ये चीला बनकर तैयार होता है और इस तरीके से ना हमारा व्रत का जो खाना है बनकर बिल्कुल रेडी है फ्रेंड्स। तो चलिए अब फटाफट थाली लगा लेते हैं हम। यहाँ पर आलू का रायता रख दिया है प्लेट में और यहाँ पर जो चीला तैयार किया चीला भी रख देंगे। और फ्रेंड्स अब रखेंगे हम पकौड़े जो हमने फ्राई कर रखे हैं पकौड़े। तो आप देख सकते हैं ना कितने कम समय में बहुत ही टेस्टी ये vrat ka khana बनकर तैयार हो जाता है। ज़रूर बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको रेसिपी कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और ये देखिए चटनी के साथ हमारी थाली।